तो नमस्कार सर जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
जी नमस्कार।
तो किसान भाइयों का अपना एक छोटा सा परिचय दीजिए।
सर मेरा नाम पंकज कुमार सैनी है, गांव पलडी, जिला मुजफ्फरनगर में पड़ता है।
तो सर सर जब आपने अपने फार्म स्टार्ट किया था, कब किया था सर?
ये डेढ़ साल हो गया जी।
डेढ़ साल पहले अपना अपना फार्म स्टार्ट किया था। इससे पहले सर आप क्या करते थे सर? इस लाइन में सर कैसे आए आपने, इस लाइन को सर कैसे चुना?
उससे पहले तो जी मैं जॉब करता था सिंगापुर में, तो वहाँ से फिर अपना वीज़ा पूरा होने होटल मैनेजमेंट मैनेजमेंट जी।
जी। सिंगापुर में सर आप जॉब किस तरह कहाँ है जी, मैनेजमेंट का जी। तो आपको कैसे आइडिया है कि भाई इतनी आपने तो बड़े सिंगापुर में जैसे विदेश में थे आप, विदेश के बाद आपने यहाँ आके कैसे सोचा कि भाई Pig FARM करना था, कैसे एकदम से आपने लाइन कैसे चेंज की सर?
लाइन क्या जी, बस पहले तो वहाँ पे अप्लाई किया भाई, वीज़ा नहीं मिला।
जी।
उसके बाद जो है गांव में अपना देखा बिजनेस की क्या किया जाए।
जी।
अब हमारे यहाँ ही पास में वाल्मीकि रहते हैं, अब उन्हीं के पास जो है मैंने देखे कि एक एक सूरी बारह बारह अठारह अठारह बच्चे दे रही।
जी। जी जी।
अब उन्हें अच्छा प्रॉफिट हो रहा, मैंने उनसे बात करी।
जी।
अब मगर अगर इस चीज़ को बड़े स्केल पे किया जाए तो कुछ मार्जिन मिलेगा, तो बस वहीं से एक सोच लेके अपना फार्म स्टार्ट किया।
जी। जी। तो जब सर आपने अपना फार्म स्टार्ट किया तो पहले ट्रेनिंग ली थी सर, कैसे सर?
ना जी, पहले कोई ट्रेनिंग नहीं, सब यूट्यूब से अपना वीडियो देख के वही ज्ञान करके वही।
वो जानकारी ले गए।
जी।
तो जब आपने सर अपना फार्म बनाया था, कितने इसका जो जगह है कितनी है सर ये जगह, और कितने रुपए का सर आपका स्ट्रक्चर में खर्चा आया था सर?
ये जी आध बीघा के करीब जगह है और इसमें ये समझ लीजिए साढ़े पाँच से छः लाख रुपए का खर्च हुआ।
जी। खर्चा आ गया था स्ट्रक्चर में।
जी।
और कितने जानवर से सर आपने अपना फार्म स्टार्ट किया था?
हमने जी बीस मादा लाए थे, दस प्रेग्नेंट और दस गिल्ट और एक नर।
जी। एक नर लेकर आए थे।
जी।
तो लगभग डेढ़ साल का सर आपको समय हो गया है सर।
जी जी।
तो जैसे Pig FARM करते समय क्या क्या दिक्कत आई, जैसे भाई प्रैक्टिकल आप आपने खुद किया, जैसा लोग जब कहते थे कि भाई इसमें इतना प्रॉफिट है, तो कुल मिला के सर हमारे किसान भाई को बताइए ये बिजनेस कैसा बिजनेस है, यदि कोई इसे किसान करता है किन किन चीज़ों का ध्यान रखे और कैसे मुनाफा कमा सकता है सर इसे करके।
सर सबसे पहली बात तो यह है, लोगों को मतलब बेवकूफ़ बनाते हैं कि आप करोड़पति बन जाओगे, ऐसा इसमें कुछ नहीं है। तीस परसेंट चालीस परसेंट का मार्जिन रहता है, वो भी तब जब आप फार्म को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेजमेंट से लेकर चलते हैं।
जी।
ठीक है जी। उसमें यह है कि अगर आप नए फार्मर हैं, आपको नए फार्मर मिल रहे हैं, उनको आप अपनी ब्रीड दे रहे हैं, कटिंग का माल क्या है, कोई एक सौ बीस, कोई तीस, कोई पच्चीस मांगता है, उसमें तो बिल्कुल ये सोचो ही मत कि हाँ आप बहुत बड़े उस पर चले जाओगे।
जी। जी।
तो ज़्यादातर ये है कि आपको ब्रीडिंग पे काम हो, ब्रीड अच्छी चाहिए, सबसे मेन चीज़ है आपके पास ब्रीड होनी चाहिए। लोग दस बीस रुपये सस्ते के चक्कर में ब्रीड उठा लाए ऐसी वैसी, फिर में वही होता है कि साल छः महीने होते हैं उनका फार्म बंद करना पड़ा है।
जी।
मेन चीज़ है इसमें ब्रीड, आप ब्रीड का ध्यान रखें
तो ब्रीड के बाद सर क्या किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए?
भाई। ब्रीड के पास अपना साफ सफाई का मैनेजमेंट रखिए अच्छी तरीके से, जिससे बीमारी आपके फार्म में ना आए।
जी। जी।
आप अब बीमारी से अगर फार्म आपका बच जाएगा तो आप प्रॉफिट में ही है।
प्रॉफिट में ही है।
जी।
तो जैसे आपने बताया हमारे किसान भाई को, यदि कोई फार्म Pig FARM करना चाहता है सबसे पहले अच्छी ब्रीड से अपना फार्म करे।
अच्छी ब्रीड से अपना स्टार्ट करें,
यदि ब्रीड अच्छी हो, क्योंकि आपकी जो फार्म को चलाएगी या बड़ा करेगी तो ब्रीड ही करेगी किसान भाइयों।
ब्रीड ही करेगी। दस रुपये महंगा ले लो लेकिन ब्रीड अच्छी हो।
जी, ब्रीड देख कर लो और सही तरीके से अपना जान सूझबूझ से अपना काम स्टार्ट करें।
जी
तो सर जैसे आपने बताया कि ब्रीड भी अच्छी होनी चाहिए, मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए, इसके बाद सर और किन किन चीज़ों का सर ध्यान रखना चाहिए? स्ट्रक्चर में भी सर बहुत बड़ा रोल है।
हाँ, स्ट्रक्चर इस तरह का होना चाहिए कि भाई उसमें गर्मियों में हवा की प्रॉब्लम ना हो, सर्दियों में वो आप उसको कवर कर सके कि उन बच्चों को सर्दी ना लगे।
जी। जी जी जी।
हर तरह का ध्यान रख के स्ट्रक्चर बनाएं।
जी।
बच्चों के रहने के लिए अगर उनके जो केबिन है उनके अलग बनाए मादाओं में, उनमें अगर भाई सर्दी है तो सर्दी के टाइम आप उनमें लाइटों का इंतज़ाम रखें कि उन्हें हीट दे सके, हीटिंग बल्ब लगाएं।
जी। जी। तो एक बार सर हमारे किसान भाइयों को अपना जो स्ट्रक्चर आपने बनाया है किस तरीके से, तो एक बार किसान भाइयों को स्ट्रक्चर दिखाइए।
चलिए सर, ये फील्ड रूम है सर जी।
फीड रूम बनाया है सर? अच्छा, ये फीड रूम है जी। तो इसका फीड रूम का आपने साइज क्या लिया सर इसका?
ये सोलह बाई चौदह जी।
सोलह बाय चौदह।
जी
जी। तो इसके बाद ये एंट्री गेट है।
जी
चूने का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करें अपने फार्म में किसान भाइयों।
चू जी हाँ, चूना डेली
देखिए पूरे फार्म पे ही चूना लगा कर रख रखा है।
सफाई करने के बाद तुरंत पूरे फार्म में चूना।
तो जैसे सर ये केबिन साइज है, इसका क्या साइज लिया था सर आपने?
ये सर बारह बाई आठ है जी।
बारह बाई आठ का। और इसमें आपने जो चारों तरफ ये लगा हुआ है सर, ये पाइप, इसका क्या बेनिफिट है सर?
जी सर बेनिफिट ये है कि भाई अगर सूरी है हमारी वो बिहाती है तो बहुत चांस रहते हैं कि आपका बच्चा दब सकता है नीचे, इनकी वजह से वो बच जाता है कि सूरी जो है दीवार का सहारा लेकर लेटने की कोशिश करती है।
थोड़ा किसान भाइयों को बताइए। जी। और इसकी जो आपने दीवार से कितने इंच हटके बनाया और नीचे दीवार और जमीन से कितने इंच ऊंचा बनाया सर आपने?
ये दीवार से नौ इंच की दूरी पे है जी और ज़मीन से नौ इंच ऊपर है।
जी।
इनका ये बेनिफिट है कि बच्चे जो है अपना ऐसे लग जाते हैं इन पे कि दूध पीकर अपना अंदर, सर्दी में भी दिक्कत नहीं, गर्मी में भी दिक्कत नहीं।
जी, अच्छा अच्छा।
दूसरी बात ये होती है कि अगर आप बच्चों को स्टार्टर डाल रहे हैं तो वो भी मादा नहीं खा पाती, आप उसी में डालो बच्चे ही खाएंगे।
जी जी। तो इसलिए बच्चे का रूम बनाना जरूर चाहिए।
हाँ, बच्चे को रूम बहुत ज़रूरी है।
तो ये ये डिलीवरी हुई है सर।
हाँ, सोलह बच्चे जी इसके जी।
इस मादा ने सर कितने बच्चे देते हैं? अच्छा, सोलह बच्चे हैं जी। तो ये फर्स्ट टाइमर है सर, सेकंड?
ये सेकंड है जी।
सेकंड टाइमर है।
जी
तो फर्स्ट टाइम में इस मादा ने कितने बच्चे देते सर?
फर्स्ट टाइम में इसके बारह थे जी, अब का सोलह जी।
और आपका सोलह है, चार बच्चे। तो सोलह सबसे ज़्यादा जो आपके फार्म का सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड कौन सी मादा ने बनाया सर?
इसी का ही है जी फिलहाल, पहली बार, वरना दस बारह दस बारह ही था, पहली बार सोलह बच्चे हैं।
अच्छा, इस पहली बार इसलिए दिया है सर, दस बारह का रिकॉर्ड है। तो जैसे आपने सर ये फैटनर का रूम बनाया है, इसका क्या साइज लिया था सर आपने?
ये सोलह बाई चौदह जी।
सोलह बाय चौदह।
जी
तो सर जैसे कि आपका ये जो फार्म है सर, स्ट्रक्चर है, इसका क्या साइज लिया सर आपने?
ये सर स्टार्टिंग से लेकर वहाँ तक से सौ फीट के करीब तो लंबा है जी,
जी सौ फुट के करीब लंबा है,
और ये पैंतीस फीट चौड़ा है।
पैंतीस फुट चौड़ा है सर, पैंतीस फुट चौड़ा है।
हाँ जी,
तो इसमें टोटल स्ट्रक्चर में आपका सर कितने रुपए का खर्चा बताया था आपने?
ये साढ़े पाँच छः लाख रुपए करीब लगा जी।
साढ़े पाँच छः लाख रुपए का खर्चा आया था।
हाँ जी जी।
तो जैसे सर आपको डेढ़ साल हो गया सर, ये सारे प्रेग्नेंट मादा है सर ये?
हाँ जी, ये फर्स्ट टाइम है हाँ फर्स्ट टाइम आ रहा है, सारी प्रेगनेंट है ये, दस की दस।
अच्छा फर्स्ट टाइम आ रहा है, प्रेग्नेंट है। कितने महीने की सर ये?
ये कोई डेढ़ की, कोई दो की, कोई ढाई की।
जी जी देखिए तो सर जैसे आप मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी भारी मादा है, कितने किलो पे सर आप क्रॉस करवाते हैं सर मादा को?
सर सत्तर प्लस ही कराते हैं जी।
सत्तर प्लस ही करवाते हो सर। अभी तक जो है डेढ़ साल हो चुके हैं, आपने कितने रुपए का सर माल सेल कर दिया सर?
सर बीस लाख प्लस ही कर दिया
अच्छा बीस लाख का सेल कर दिया माल।
जी।
और आज की करंट में सर आपके पास कितने बच्चे हैं सर?
फिलहाल छोटे बड़े साठ सत्तर तो बच्चे हैं जी, और बाईस माता है जी।
अच्छा बाईस मादा है। तो मादा की बात की जाए तो काफ़ी भारी मादा है सर, इसका कितना वेट होगा सर इसका?
ये सर अराउंड दो क्विंटल के करीब होगी जी।
तो इसका क्या बेनिफिट है? ये देखने में भी अच्छी लग रही है और काफ़ी भारी मादा है। तो इस आपने इस
आजकल मार्केट में चलन है जिसका ड्यूरोक का, हर कोई कह रहा है ड्यूरोक ड्यूरोक।
अच्छा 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 इसका चलन है।
और दूसरी बात ये भी है कि इसके बच्चे लार्ज वाइट की अपेक्षा जल्दी ग्रोथ कर जाते। ये जो मेरा सांड है ये मुश्किल से मुश्किल छः साढ़े छः महीने का है, और ये एक एक क्विंटल प्लस ही हो रहा।
जी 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 जी
ऐसा है सर कि जिस तरह का भी अपने पास आ जाए।
अच्छा ग्राहक आ जाए।
हाँ, वैसे ब्रीडिंग पे ही ज़्यादा काम किया है अब तक हमने।
अच्छा अच्छा
अपने फार्म से सौ के जी का बच्चा बेचा ही नहीं आज तक।
अच्छा अच्छा अच्छा
हम तो चालीस पचास किलो बीस तीस किलो तक का बच्चा फार्मरों को ही दे दें पालने के लिए।
जी जी। तो वहाँ अच्छे रेट पे भी चला जाता होगा सर अब आपका?
अच्छे रेट में भी चला जाता है।
जी
और क्या क्या करें फिर अपना थोड़ा ये भी होता है कि हाँ भाई हमने वो फार्म खुलवाया।
सर जैसे बहुत सारे फार्म मर इस बिजनेस को कह रहे हैं कि बेकार है, फार्म वे कर लेते हैं और वे किसी किसी कारण से फार्म बंद भी कर देते हैं। तो एक क्या दिक्कत आती है, जैसे कहते हैं कि इतना इसमें कमाई नहीं है, करोड़ों की कमाई नहीं है, या फिर वे कहते हैं कि भाई ये काम बेकार है, इसमें कोई बेनिफिट नहीं है। तो आपका क्या सर इसमें विचार है, थोड़ा अपने बा, इसके बारे में बताइए सर थोड़ा।
देखो जी, सपनों में नहीं जीना चाहिए।
जी
पहली बात तो यह है, करोड़ों करोड़ों का कुछ नहीं है कि इसमें आप करोड़ कमा लोगे, दो करोड़ कमा लोगे।
जी।
आप ये मान के चलिए कि इसमें 25 से 30 परसेंट का प्रॉफिट रहता है, वो भी तब जब आप मैनेज बिल्कुल एक मैनेजमेंट सही तरीके से लेके चलते हैं।
जी।
ठीक है जी। किसी के बहकावे में आके आप फार्म ना खोलें कि आप साल भर में या आप डेढ़ साल में करोड़पति बन जाएंगे।
जी।
कम से कम आपको इसमें डेढ़ साल दो साल के बाद प्रॉफिट आना शुरू होता है।
जी।
तब तक तो आप जो लगा रहे हो, खिला रहे हो, वही निकल पाता है। इतने के आप सेल करते हो, इतने का आप फीड ले आते हो, तो उसमें इतना वो नहीं है।
जी।
आप बस ठीक है, मैनेजमेंट अच्छा रखें, साफ सफाई रखें, आपके फार्म में जो है बच्चे कम मरे, वैक्सीनेशन उनका टाइम पे करें तो आप प्रॉफिट में जाओगे। मेन चीज़ है जी ब्रीड।
जी।
आप ब्रीड पे ज़्यादा ध्यान दें, कहीं से भी लें, आप किसी भी फार्मर से लें, एक बार आप ब्रीड ज़रूर देख लें। सस्ते के चक्कर में आप ब्रीड पे वो ना करें बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़। ब्रीड अच्छी होनी चाहिए।
जी। अच्छा, ब्रीड अच्छी होनी चाहिए क्योंकि ब्रीड ही फार्म को चलाएगी।
हाँ, ब्रीड ही फार्म को चलाएगी आप लिया।
इसके बाद फिर मैनेजमेंट है।
हाँ, फिर मैनेजमेंट है, आपकी वैक्सीनेशन है, आप टाइम पे कर रहे हैं, आपकी डिवॉर्मिंग वगैरह सब कुछ टाइम पे हो रहा है, वो सब चीज़ मेन है।
जी। जी। स्ट्रक्चर और मैनेजमेंट बाद में आता है, पहले ब्रीड।
पहले ब्रीडिंग आती है, ब्रीडिंग अच्छी होगी तो फिर सब कुछ अच्छा है।
जी। और सर फीड की बात की जाए, जैसे आप कितने टाइम फीड डालते हो अपने माता को, तो ये कैसे डालते हो सर, पानी में भिगो के कैसे?
दो ही टाइम डालते हैं, सुबह शाम। नहीं, हम तो ऐसे ही डाल देते हैं जी, सूखा ड्राई डालते हैं, निप्पल लगे हुए हैं अंदर, पानी पी लेते हैं।
जी जी। अच्छा अच्छा।
हाँ
तो कुल मिला के सर आपने बीस लाख का माल सेल भी कर दिया है।
जी।
तो अब आपके तारीख, आज के तारीख में आपके सर शुरू में अब जी तक खर्चा कितने रुपए का, फीड कितने रुपए तक का खा चुके हो सर आप?
फीड तो जी अब ये मान लीजिए हमारा, अगर हम हिसाब लगाएं कि स्ट्रक्चर और अब तक का हमारा जितने का हमने माल सेल कर दिया इतने का ही हमारा खर्चा है। बस ये समझ लीजिए जो ये पड़ा है ना माल, भाई ये हमारी बचत है।
और जी। तो लगभग आपके आज की तारीख में करंट में सर कितने रुपए के जानवर हो गए आपके पास?
ये अराउंड वो छः सात लाख के तो होंगे जी।
छः सात लाख से ज़्यादा ही है लग रहा है मुझे लग रहा है काफ़ी, क्योंकि बीस मादा है सर आपकी,
हाँ हाँ, बीस मादा है।
काफ़ी भारी मादा भी है।
हम्म, सब ड्यूरोक से क्रॉस है।
अच्छा, डुरोक से क्रॉस है। तो सर्दी में क्या क्या देखभाल रखनी चाहिए किसान भाइयों को, जैसे सर्दी चल रही है सर आज?
सर्दी के टाइम पे अपना पूरा फार्म कवर रखें, जहाँ से भी हवा आने का है वो बंद करें।
जी।
बच्चों के लिए बल्ब लगाएं, मरकरी लगाएं, हीटर लगाएं रूमों के अंदर, जैसे भी हो उनको ठंड से बचाएं।
जी। जी जी। सर थोड़ा इसके बारे में बताइए, जैसे कोई नया किसान Pig FARM करता है तो इसे ट्रेनिंग लेनी चाहिए या कहाँ से ले, इसके थोड़े बारे में थोड़ा बताइए।
जी। ट्रेनिंग के नाम पे भी पूरा वो होता है कि हम ट्रेनिंग कराएंगे पाँच हज़ार में, दस हज़ार में, भैया हम देंगे ट्रेनिंग फ्री एक दिन में। जिस भाई को करनी है हमसे संपर्क करें, फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग एक दिन में ट्रेनिंग दे देंगे।
अच्छा, फ्री। अच्छा, फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग करवा के दोगे आप?
जो भी जितनी भी चीज़ चाहिए, जो जो भी है दवा इंजेक्शन जो भी है सब कुछ बता देंगे।
जी जी जी।
एक दिन में खस्सी करना कैसे करते हैं, इंजेक्शन कैसे लगते हैं, सब कुछ,
जी जी। जी। तो धन्यवाद सर, आपने हमारे किसान भाइयों को बहुत अच्छी जानकारी दी।
कोई दिक्कत नहीं है।
जो कोई किसान भाई नया फार्म अपना स्टार्ट करना चाहता है या किसी को Pig FARM की जानकारी चाहिए या ट्रेनिंग लेना चाहता है सर से फ्री एंड कॉस्ट, तो सर का नंबर डिस्प्ले में आ रहा है, सर से डायरेक्ट कॉल कर सकता है या डिस्क्रिप्शन में भी सर का नंबर मिल जाएगा, एड्रेस वगैरह सर से डायरेक्ट बात करके यहाँ आ सकता है।